हेलो एवरीवन, मेरा नाम Dr. Syed Nazeeb Ulla है। मैं एक MS general surgeon in Ayurveda में हूँ और एक चीफ एनोरेक्टल सर्जन हूँ at the anus and rectum clinic के complete ayurvedic surgical centre Jubilee Hills में रहता हूँ। आज हम लोग क्षार सूत्र ट्रीटमेंट के बारे में कुछ विषय डिस्कस करेंगे। बहुत लोग हम लोगों को पूछते रहते हैं, क्या क्षार सूत्र ट्रीटमेंट क्या है सर, फिस्टुला में क्षार सूत्र बेस्ट ट्रीटमेंट क्यों बेस्ट है, पाइल्स में क्षार सूत्र ट्रीटमेंट क्यों बेस्ट है, ऐसे बहुत लोग आ, हम लोग को पूछते रहते हैं। सो इस विषय के बारे में आज हम लोग कुछ बात करेंगे। क्षार सूत्र ट्रीटमेंट आयुर्वेदा में क्षार सूत्र ट्रीटमेंट स्पेशली फिस्टुला को और पाइल्स के लिए कहा गया है। सुश्रुत संहिता में क्षार सूत्र के बारे में फिस्टुला ट्रीटमेंट की जगह इसको ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस, ऐसा one of the treatment of choice बोलकर बोला है, क्योंकि compare to other surgical procedures Kshar Sutra से सक्सेस रेट ज़्यादा रहने से क्षार सूत्र ट्रीटमेंट एक standardise treatment and famous treatment बन चुका है, बन रहा है। फिर ये क्षार सूत्र ट्रीटमेंट क्या होता है? फर्स्ट ऑफ ऑल क्षार सूत्र क्या है? क्षार और सूत्र, क्षार मीन्स अल्कलाइन मटेरियल। यहाँ पर जो भी क्षार है इसको एक अल्कलाइन मटेरियल है, ये कुछ तरीके से इसको बनाते रहते हैं, जैसे कि कुछ झाड़ से मतलब एक प्रोसीजर रहता, उससे हम लोग क्षारा, एक क्षारा बताते हैं। और कुछ मेडिसिन जैसे कुछ झाड़ है उसको कम्प्लीटली बर्न कर कर एक प्रोटोकॉल, एक प्रोसीजर से क्षारा बनाते हैं, वो अल्कलाइन इन नेचर रहता है। और सूत्र, सूत्र मीन्स थ्रेड, ये क्षारा को ये सूत्र पे रिपीटेड कोटिंग लगाकर एक ट्रीट, एक सेटान, मेडिकेटेड सेटान को बनाते हैं, इसको हम लोग क्षार सूत्र ट्रीटमेंट बोलते हैं। क्षार सूत्र बोल बोलते रहते हैं। ये, ये इसकी वजह से जो भी ट्रीटमेंट चल रहा है इसको क्षार सूत्र ट्रीटमेंट बोलते रहते हैं हम लोग। फिर क्षार सूत्र ट्रीटमेंट किस किस डिसीज़ में हम लोग कर सकते हैं? क्षार सूत्र को मेनली फिस्टुला इन एनो और पाइल्स में और फिशर इन एनो में और पाइलोनाइडल साइनस में, जो भी रेक्टल पॉलिप, आनल पॉलिप है, ऐसे कंडीशन में, और इवन वाट्स, जहाँ भी वाट्स है, पेडंकुलेटेड वाट्स है, ऐसे कंडीशन में क्षार सूत्र ट्रीटमेंट को कर सकते हैं। और क्षार सूत्र ट्रीटमेंट में ऐसी क्या प्लस पॉइंट्स है? क्षार सूत्र ट्रीटमेंट है एक इकोनॉमिकल प्रोसीजर है, इसका मतलब है बहुत कम खर्चों में इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। और ये ये प्रोसीजर को हम लोग लोकल एनेस्थीसिया में, जो भी लोकल एनेस्थीसिया में डे केयर प्रोसीजर की जैसा कर सकते हैं। इसमें बहुत कम कॉम्प्लिकेशंस है, कम या ज़ीरो कॉम्प्लिकेशंस रहते हैं। और क्षारसूत्र ट्रीटमेंट करने से रिकरेंस चांसेस, उसका मतलब एक बार सर्जरी हुआ फिर से बार बार आना, ऐसे चांसेस बहुत कम है compare to other surgical procedures. और इसके लिए आपको हॉस्पिटल में एडमिशन की ज़रूरत नहीं है। आप डे केयर प्रोसीजर सर्जरी करके आप उसी दिन घर जाकर सेकंड डे से आपका डेली एक्टिविटी जो भी काम है आप आराम से कर सकते हैं। और जब भी क्षारसूत्र से ट्रीटमेंट हुआ, जब ज़्यादा आपको एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा पेन किलर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस वजह से क्षारसूत्र एक स्टैंडर्ड एंड फेमस ट्रीटमेंट बन चुका है। फिर क्षारसूत्र ट्रीटमेंट जब भी रहता, बहुत लोग पूछते हैं कि सर ये बहुत दर्द, इसमें दर्द ज़्यादा रहता, सर दर्द ज़्यादा रहता। क्षारसूत्र ट्रीटमेंट में दर्द रहता लेकिन वो कंट्रोल्ड रहता। जब भी प्रॉपर तरीके से एक स्पेशलिस्ट जब भी फिस्टुला या पाइल्स या पाइलोनाइडल सर किसी भी डिसीज़ में क्षारसूत्र ट्रीटमेंट से कर रहा तो प्रॉपरली करे तो उसमें करने से दर्द होने के चांसेस बहुत कम है। सो, जब भी आप क्षारसूत्र से ट्रीटमेंट ले रहे एक स्पेशल स्पेशलिस्ट को मिलने की ज़रूरत है। साथ ही डॉक्टर आपको जो इंस्ट्रक्शन बोल रहे हैं उसको प्रॉपरली आप फॉलो करें तो आपको इसमें दर्द होने के चांसेस भी बहुत कम है। फिर ये था क्षारसूत्र के बारे में। आपको फिर से क्षारसूत्र ट्रीटमेंट कर करने के करने की सोच है, थाट है, आप ऐसे इसके बारे में और थोड़ा इन्फॉर्मेशन गैदर करो, क्षारसूत्र के बारे में समझो और फिर से एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर को मिलकर उसके लिए ट्रीटमेंट लो। Thank you so much.